इस तस्वीर को जो हम देख रहे हैं, तीनों सेनाओं के चीफ क्या मौजूद हैं?
जी हाँ, बिल्कुल, तीनों सेनाओं के चीफ वहाँ पे मौजूद हैं, क्योंकि guard of honour tri services का दिया जाना है, इसलिए वहाँ पे वो मौजूद हैं। बाकी सारे अधिकारी, केंद्रीय मंत्री, ये सारे लोग वहाँ पे पहुँच रहे हैं। और जिन लोगों के बारे में हम लोग पहले बात कर चुके हैं, चाहे सी जे आई हों, उपराष्ट्रपति हों, स्पीकर हों, प्रधानमंत्री हों, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को आप देख रहे हैं। और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ही उनका परिचय कराएंगे ट्राई सर्विसेज चीफ के साथ। उनके साथ बैठे हुए थे एम ओ एस डिफेंस अजय भट्ट और इसके अलावा रक्षा सेक्रेटरी। तो एक बार जब वो वा, वापस आएंगी बाहर तो इन तीनों का, जिनके बारे में हम लोग जिक्र कर रहा थे हम लोग जिक्र कर रहे थे, एन एस ए बीच में दिख रहे हैं आपको, एन एस ए अजीत डोभाल बैठे हुए हैं और राजनाथ सिंह तीनों सेनाओं के चीफ के साथ एक बार इंट्रोड्यूस कराएंगे, फिर गार्ड ऑफ ऑनर होगा, उसके बाद वापस ये लोग अंदर चले जाएंगे।
अजीत डोभाल,
तो तस्वीरें देखिए हम आपको दिखा रहे हैं, ये वही कावेरी हॉल है जहां पर पहले जब पहुंची थी Rashtrapati Bhawan उनका स्वागत किया था पूर्व राष्ट्रपति Ram Nath Kovind ने, और इस वक्त उसी भवन में बैठी हुई हैं राष्ट्रपति Droupadi Murmu और जो तमाम जो औपचारिकताएं हैं उन्हें वहां पर पूरा करती हुई नजर आ रही हैं। और अब गार्ड ऑफ ऑनर कुछ ही देर में उनको दिया जाएगा तीनों सेनाओं की तरफ से, क्योंकि सुप्रीम
ये प्रधानमंत्री का
ये बिल्कुल
कमांडर है।
कैवलकेड आ गया।
ग्यारह बज के छत्तीस मिनट पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को Rashtrapati Bhawan पहुंचना है। ये पार्लियामेंट से उनका ये काफिला निकल रहा है, यहाँ से लगभग डेढ़ से दो मिनट लगेंगे वहाँ पे पहुँचने में, और ठीक है ग्यारह बज के छत्तीस मिनट पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहाँ पे पहुँच जाएंगे।
तो ये दोनों ही तस्वीरें आपके सामने, थोड़ी देर में गार्ड ऑफ ऑनर की तस्वीरें भी, उससे पहले एक बार और थोड़ी सी चर्चा हो जाए। अब शहजाद देखिए, जहां तक पॉलिटिकल पोजीशनिंग की बात है, विपक्ष का काम है विरोध करना, वो विरोध करेगा ही, लेकिन ये चर्चा का विषय अक्सर रहा है कि सत्ता पक्ष भी ये प्रयास कर सकती है कि वो एक सामंजस्य बिठा पाए, एक तालमेल बिठा पाए, विरोधी दलों के साथ भी वो सामंजस्य देखने को नहीं मिल पा रहा है। फिर हम चाहे सदन के भीतर देखें या फिर ये दो चुनाव, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का चुनाव।
मीनाक्षी जी, मुझे एक बात बताइए, अब हमने हाल ही में देवेंद्र जी साथ में हैं, हर घर तिरंगा कैंपेन शुरू किया। क्या तिरंगा भारतीय जनता पार्टी का है, पूरे देश का है? विरोध किसने किया? आप उसके अलावा देखिए आज़ादी का अमृत महोत्सव, जिसमें कि हम स्वतंत्रता सेनानियों को उनका जश्न मना रहे हैं, उनके योगदान को सलाम कर रहे हैं। और बहुत सारे ये जो स्वतंत्रता सेनानी है वो बी जे पी से नहीं है, सरदार पटेल हो गए, उसके अलावा जो भी ये बड़े नाम है जिन्होंने स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी वो हमारी पार्टी से नहीं है। परंतु एक दिन भी किसी कांग्रेस के नेता ने, बड़े नेता ने आज़ादी का जो अमृत महोत्सव है उसके बारे में कभी ट्वीट किया, बात भी किया है? अगर हम कहते कि ऑक्सीजन लेना अच्छा है, वो शायद नाक बंद करके बैठ जाएंगे। ये इस प्रकार का विपक्ष जो है, मुझे लगता है कि उनको देखना होगा, आत्मचिंतन करना होगा कि क्या एक व्यक्ति का विरोध करते करते देश का विरोध करना ये ठीक बात है क्या। और दूसरी बात, क्योंकि हम लोग बहुत प्रोटोकॉल की बात कर रहे थे, उस दिन मैं प्राची जी के साथ था तो मैं एक उदाहरण बता रहा था, एक किस्सा बता रहा था कि पूर्व राष्ट्रपति Ram Nath Kovind जी, वैसे तो प्रोटोकॉल ही माना जाता है प्रेसिडेंट्स के लिए, परंतु जब वो अपने शिक्षक को देखे प्यारेलाल वर्मा जी बैठे थे तो उन्होंने सारी प्रोटोकॉल तोड़कर उन्होंने अपने शिक्षक के पैर छुए। तो प्रोटोकॉल के प्रेसिडेंट्स तो होते भी है, परंतु प्रेसिडेंट ऑफ प्रिंसिपल भी हमने देखा है Ram Nath Kovind जी में, और मुझे लगता है इसी लेगेसी को आगे ले जाने का काम श्रीमती द्रौपदी जी भी करेंगी।
हर्ष जी, ऑपोजिशन का काम महज क्या विरोध करने के लिए विरोध करना, आ, क्या अब इस तरीके की लोकतांत्रिक व्यवस्था में देखने को मिलेगी? क्योंकि संसद में भी हंगामा के अलावा हमें कुछ देखने को नहीं मिल रहा है। राष्ट्रपति का जो चुनाव हुआ उसमें भी कुछ तस्वीरें हमने देखी, अब उपराष्ट्रपति का चुनाव भी होना है। अब कहीं तो कंसेंसस बने, कहीं तो एक राय बन पाए, ये एक राय बन नहीं पा रही है।
देखिए मीनाक्षी जी, ये संभव है क्या कि हम कुछ सोचे नहीं?
हर्ष जी, मुझे माफ करिएगा, मैं बीच में आपको रोक रही हूँ। एक तस्वीर चूंकि आ गई है, आ, लगता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी आ, पहुंच चुके हैं। एक तस्वीर आ, ये भी आपके सामने। हर्ष जी, अपनी बात पूरी करें सर।
मैं कह रहा हूं कि क्या ये संभव है क्या मीनाक्षी जी कि हम कुछ सोच विचार नहीं करें और हमारा हाथ पैर और हमारा शरीर चलने लगे <laughs> या सही दिशा में काम करने लगे? तो जैसे कहते हैं ना कि विपक्ष की स्थिति ये है कि जैसे सोते से उठ के कोई काम करने की जो अवस्था होती है उसी अवस्था में है। विपक्ष की स्थिति ये है कि जैसे अचानक उसको कुछ कहा जाए और उसमें हड़बड़ी में कुछ रिएक्ट करना है, प्रतिक्रिया देनी है, उस अवस्था में है। और ये सब इसलिए है क्योंकि पूरे विपक्ष का न तो वैचारिक तौर पर कोई एक मजबूती है, न उसके पास कोई नेतृत्व है, और इसमें कहीं कोई ऐतराज नहीं। मैं ये मानता हूं कि बहुत ये मजबूत परंपरा है कि अगर विपक्ष अपना प्रत्याशी दे रहा है, एक अवसर को छोड़कर कभी राष्ट्रपति बिना चुनाव के नहीं चुना गया, तो इसलिए अगर भारतीय जनता पार्टी इसको चिन्हित कर रही तो ये बहुत ठीक नहीं मानता मैं। लेकिन चूंकि ये अवसर ऐसा था, ये अवसर ऐसा था कि शायद पूरा विपक्ष ये तय कर लेता और कहता कि देखिए हम बिल्कुल इस सरकार का विरोध करते हैं।
जी।
हर्षवर्धन जी, बीच में मैं आपको रोक रही हूं क्योंकि अभी तस्वीरें भी आ रही हैं और ये तस्वीर भी लगातार हम India TV पर दिखा भी रहे हैं। अब से कुछ ही देर बाद गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाएगा राष्ट्रपति Droupadi Murmu को।
India TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।